एक एक नंबर के क्वेश्चन पूछता है, तो एक एक नंबर के क्वेश्चन पे आपको ज़्यादा फोकस करना है। क्लियर हो रहा है? तो प्रत्यय और विशेषण पे भी, और जैसे आपकी हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज सब्जेक्ट है, उसी तरीके से आपकी संस्कृत भी कौन सी सब्जेक्ट है, language subject. Hello everyone, welcome back to the channel. आज के वीडियो में क्लास 10th का आपका बोर्ड एग्जाम में संस-, संस्कृत की तैयारी आप कैसे करेंगे, ठीक है। देखिए, हिंदी और इंग्लिश की बात करें तो वो, आ, आ, उसमें बहुत सारी वीडियोस और बहुत सारी आपको जानकारी और बहुत जगह से आपको सोर्सेज मिल जाते हैं, लेकिन एक संस्कृत सब्जेक्ट होता है जिसको आपको रेयरली ही कोई समझाने वाला मिलता है कि किस तरीके से आपको संस्कृत की तैयारी करनी चाहिए, क्या-क्या चीज़ें पढ़नी चाहिए, ठीक है। इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देते। हालांकि संस्कृत में और भी ज़्यादा स्कोप है क्योंकि इसमें कंपटीशन बिल्कुल नहीं है, ठीक है। लेकिन फिर भी इसमें संस्कृत में आपको इतनी ज़्यादा, अ, जानकारियाँ, वीडियोज़, स्ट्रैटेजीज वगैरह नहीं मिलती। तो आज के वीडियो, वीडियो में मैं वही शेयर करने वाला हूँ कि आखिरकार आप संस्कृत में संस्कृत की तैयारी आप कैसे करेंगे ताकि आप बोर्ड एग्जाम में एक अच्छा, अच्छे मार्क्स स्कोर कर सके, अच्छे मार्क्स ला सकें, ठीक है। चैनल पे भी नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी प्रकार के वीडियोस पाने के लिए। और देखिए, संस्कृत तो ठीक है, इसके पिछले वीडियो में मैंने इंग्लिश का भी डाला है बहुत ही अच्छे से और स्ट्रैटेजी, स्ट्रैटेजी, अच्छी स्ट्रैटेजी बताई है जिससे कि आप इंग्लिश में अच्छा स्कोर कर पाएंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक भी मिल जाएगा और आई बटन पर भी लिंक मिल जाएगा, तो जाके आप देख सकते हैं कि क्लास 10th में आप इंग्लिश में आप कैसा स्कोर कर, किस तरीके से आप पढ़ाई करो, क्या-क्या चीज़ें आपको पढ़नी चाहिए त-, ताकि आप अच्छा स्कोर कर सके, ठीक है। फिलहाल आज के वीडियो में संस्कृत का देखेंगे तो संस्कृत में आप देखो, संस्कृत की सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है संस्कृत में तैयार ना कर पाने की, आप उसे डिफ़िकल्ट समझते हैं, जो कि डिफ़िकल्ट बिल्कुल नहीं है। और जैसे आपकी हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज सब्जेक्ट है, उसी तरीके से आपकी संस्कृत भी कौन सी सब्जेक्ट है, लैंग्वेज सब्जेक्ट। अब समझना बात बहुत आसान है। जैसे आपकी हिंदी और इंग्लिश होती है तो हिंदी और इंग्लिश में ग्रामर सेक्शन होता है, अपठित गद्यांश मतलब, अ, क्या बोलें, अ, पैसेज वगैरह होती है, अनसीन पैसेज। उसी तरीके से संस्कृत में रहता है कि ग्रामर सेक्शन होता है, अपठित गद्यांश होते हैं। सेम टू सेम आपको हिंदी और इंग्लिश की तरह संस्कृत की तैयारी करनी पड़ती है। एवन संस्कृत का आपका इजी सब्जेक्ट होता है। क्या इजी होता है वो भी मैं बताऊंगा कि संस्कृत में आपको क्या प्लस पॉइंट आपको मिलता है तैयारी करने के लिए। बहुत ही ईजी तरीके से आप इसकी तैयारी कर पाएंगे, ठीक है। और इसमें उसी तरीके से ग्रामर, ग्रामर सेक्शन पर ज़्यादा फोकस करना होता है, क्योंकि जब आपका पेपर स्टार्ट होता है तो स्टार्टिंग से ही आपको ग्रामर सेक्शन सबसे पहले भर भर के दे दी जाती है, तो आपको ग्रामर सेक्शन पर ध्यान देना होता है, ठीक है। तो सबसे पहले संस्कृत की तैयारी करने से पहले ज़रूरी होता है कि आपको देखो, कोई भी किसी भी मन से आप स्टडी करो, ठीक है। सबसे पहले आप देखो कि आपका सिलेबस क्या है, कितना सिलेबस है और हर वर्ष क्या सिलेबस आ रहा है और पिछले, पिछले वर्ष क्या सिलेबस आया था और इस वर्ष सिलेबस क्या है। तो कितना आपको डिफरेंस उन, अ, पेपर को पढ़ने में, समझने में, तैयारी करने में आपको डिफरेंस पता चल जाएगा, ठीक है, ताकि क्वेश्चंस वगैरह याद करने में, अ, परेशानी ना हो, सावधानियां बरतें।
मतलब आसानी हो। अब सिलेबस जब आप जान लोगे, ठीक है, सिलेबस जानने के बाद केवल वही चीज़ें आपको पढ़ना है जो आपके सिलेबस में है, ठीक है। आप कहोगे कैसे सर अदर, क्योंकि देखो इसमें जानते हो, इसमें संस्कृत में ज़्यादा बच्चे वो नहीं करते, मतलब फोकस क्यों नहीं करते, क्योंकि लगे रहते हैं साइंस में, सोशल साइंस में, मैथ्स में, इंग्लिश में, ठीक है। अब संस्कृत भाई देखो, अगर तुम्हें 95 पार करना है, ठीक है, 95 अंक लाने हैं, तो तुम्हें संस्कृत पर भी उतना ही फोकस करना पड़ेगा जितना कि अदर सब्जेक्ट में, क्योंकि इसके क्योंकि इसके बिना तो 95 नहीं आ सकते ना, अदर 95 नहीं बन सकते, क्योंकि इसमें भी तो अच्छा स्कोर चाहिए ना, अच्छे मार्क्स चाहिए, तभी तो इन सब में प्लस होंगे, तभी तो इन सब के बराबर होंगे, तब जाके तुम्हारे अच्छे मार्क्स बनेंगे। तो संस्कृत में भी उतना ही स्कोर करना पड़ेगा, उतना ही इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट है आपके लिए जितना कि आपका हिंदी और इंग्लिश, साइंस और सोशल साइंस और मैथ्स, समझ रहे हो। तो इसमें भी आपको उतना ही फोकस और उतना ही जोर देना पड़ेगा। बच्चे क्या समझते हैं एक्चुअल में कि अरे क्या करना, संस्कृत तो आसानी से पढ़ लेंगे और आसान होती है, इधर उधर से देख के ज़्यादा इसमें ऑब्जेक्टिव आते हैं तो करके चले जाते हैं, ठीक है। और आपका क्या होता है संस्कृत में आप लुढ़क जाते हैं, ठीक है। अभी मेरी एक टेंथ क्लास के एक स्टूडेंट थी, तो मतलब आज से दो साल पहले की बात है, अभी तो वो ट्वेल्थ क्लास में होगी। उसने क्या किया था, उसने टेंथ में मतलब अच्छा इस टेंथ में पढ़ने में बहुत होशियार थी, बढ़िया थी, और इलेवेंथ में उसने किससे, इलेवेंथ में किससे तैयारी करी उसने, स्पेशल से, संस्कृत स्पेशल से। क्यों? क्योंकि संस्कृत में स्कोप ज़्यादा है। तो आपको अगर आप टेंथ में पढ़ रहे हो, ठीक है, और संस्कृत में मन नहीं लग रहा पढ़ने का कि यार मन नहीं, तो यार ये भी तो सोचो कि स्कोप ज़्यादा तो फ्यूचर भी तो बना सकते हो। तो क्यों ना हम ऐसा पढ़ें ताकि पेपर तो क्लियर हो ही जाए, लेकिन आगे का हमारा फ्यूचर भी ब्राइट रहे, समझ रहे हो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले आप सिलेबस को देखें और इसके बाद आपका ग्रामर सेक्शन, जितना भी आपका ग्रामर सेक्शन है उसको आप क्लियर रखें। अब ग्रामर सेक्शन में क्या है कि प्रत्यय वगैरह आपसे पूछे गए, जैसे होता क्यत, तुमुन, क्त्वा, ये सब, ये इस टाइप के क्वेश्चन इस, इस टॉपिक के क्वेश्चन आपसे पूछेगा प्रत्यय में। विशेषण, अरे ये यहाँ क्या लिख गया, विशेषण, विशेष्यम, ठीक है, विशेषणम और विशेष्यम, ठीक है, मतलब जिसे हिंदी में आप विशे विशेषण और विशेषम ये बोलते हैं, अरे यार इंग्लिश में बताता हूँ तुम्हें, वो एडवर्ब और एडजेक्टिव, ठीक है, इसमें से क्वेश्चन पूछेगा किस तरीके से, चार क्वेश्चन आपके प्रत्यय से पूछेगा और विशेषण या विशेष में से दो, इनमें से किसी में से क्वेश्चन पूछ लेगा तीन नंबर के, ठीक है, एक एक नंबर के क्वेश्चन पूछेगा चार और तीन नंबर के, तो सात प्रश्न आपसे पूछेगा, ठीक है, सात प्रश्न आपसे इससे पूछता है।
क्लियर हो रहा है? तो इन चीज़ों में आपको फोकस करना है, क्योंकि इस संस्कृत सब्जेक्ट में मोस्टली आपका एक एक नंबर के क्वेश्चन पूछता है, सबसे ज़्यादा ये आपको पढ़ाई कर लेनी है। मैं आपके 95 स्कोर की स्ट्रैटेजी ला रहा हूँ, तो आपके लिए अच्छे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए चूजन तैयार की हुई है खुद से, पिछले साल के क्वेश्चन से तैयार किए हुए क्वेश्चन आपको मैं पिछले साल के पेपर से तैयार किए हुए क्वेश्चन प्रोवाइड कर दूंगा, जो कि वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए होंगे। ठीक है, सोशल साइंस के, इंग्लिश के आईएमपी क्वेश्चंस वगैरह डाल दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप लिंक चेकआउट कर सकते हो। क्लियर हो रहा है? चलिए इसके बाद आपको क्या देखना है, पर्यायवाची शब्द, पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द और एक वचन, ए, सॉरी एक पद में शब्द लिखिए। ठीक है, एक पद होते हैं ना, जैसे एक वाक्य में उत्तर लिखना जिसे बोलते हैं, तो एक पद में आपको उत्तर लिखना, तो ऐसे क्वेश्चन आपको देखना है जो कि आपके चैप्टर वाइज क्वेश्चन होंगे। पर्यायवाची दो, दो नंबर के आएंगे, विलोम शब्द आपके दो नंबर के और तीन नंबर के एक एक पदिन होंगे, सभी एक एक नंबर के होंगे। कहने का मतलब कुल पर्यायवाची के दो शब्द क्वेश्चन पूछेगा, दो विलोम के, दो एक पदिन के। क्लियर हो रहा? तो कुल मिलाकर के कितना हुआ, दो दो चार तीन सात, सात, सात नंबर ये हो गया। क्लियर हो रहा है? इसके बाद आपका शब्द रूपाणी उपसर्ग, शब्द रूप आपसे पूछ लेगा। ठीक है, शब्द रूप से आपको चार नंबर के क्वेश्चन पूछेगा, तो इसमें भी आपको ज़्यादा फोकस करना है। ठीक है, इसके बाद आपसे उपसर्ग पूछेगा, दो नंबर के आपको उपसर्ग पूछेगा। ठीक है, तो उपसर्ग वगैरह भी आपको अच्छे तरीके से तैयार कर लें, जैसे प्रत्यय हो गया। ठीक है, प्रत्यय जानते हो क्या क्या होता है, तुमुन वगैरह, तो इसी तरीके से अति, अमन, ये सब उपसर्ग होते हैं जो कि शुरू में लगते हैं, तो उपसर्ग में भी आपको क्वेश्चंस तैयार कर लेने हैं, ये सेक्शन भी आपको क्लियर रखना है। धातु रूप, ठीक है, अव्यय वगैरह, जो कि धातु रूप से आपको चार नंबर के क्वेश्चन पूछेगा, अव्यय से दो नंबर के क्वेश्चन, क्वेश्चन पूछेगा, तो इनको भी आपको अच्छे तरीके से क्लियर कर लेना है। धातु रूप वगैरह आपको अच्छे से पढ़ लेना है। देखो यार, मैं इसे इस तरी-, इस तरीके से इसलिए क्लियर सिलेबस, अ, एक्सप्लेन कर रहा हूँ ताकि आपको क्लियर रहे कि एक्चुअल में आपको पढ़ना क्या है, आपके एग्जाम में, बोर्ड एग्जाम में आपको पढ़ना क्या है, तो ये आपको क्लियर रहेगा। जैसे आपको, अ, संस्कृत में तैयारी करने बैठे, अब चैप्टर बुक तो उठाई, अ, जो भी आपका परीक्षा दिन सिलेबस, अ, दिग्दर्शिका, सॉल्यूशंस वगैरह, लेकिन उसमें यही नहीं पता कि पढ़ना क्या है, तो एग्जैक्टली आपको पता होना चाहिए कि हमें किस टॉपिक से पढ़ना है, तो ये चीज़ आपको पहले क्लियर होनी चाहिए। तो धातु रूप से पू-, पू-, पढ़ लेना है, अव्यय से पढ़ लेना है। ठीक है, इस तरीके से छः नंबर का आपके इसमें से क्वेश्चन बनते हैं। फिर इसके बाद संधि और समास वेरी मोस्ट है, इसलिए तो कहीं नहीं जाने वाला। तो तीन तीन नंबर के संधि समास, तो संधि समास आपका पूरा क्लियर होना चाहिए। क्लियर हो रहा है? तो ये क्वेश्चंस भी आपको अच्छे तरीके से आपको तैयारी कर लेनी है। समझ में आ रहा है? इन सब की मैं, अ, जो तो वीडियोस आपको प्रोवाइड कर दूंगा, डेडिकेटेड और एक्सप्लेनेटिव वीडियो आपके लिए प्रोवाइड कर दूंगा, और आईएमपी क्वेश्चंस वगैरह तो प्रोवाइड ही करूंगा। अब इसके बाद अपठित गद्यांश वगैरह आएगा, चार नंबर का आपका अपठित गद्यांश होगा। अब देखो इसमें मैंने बोला था शुरू में कि आपको प्लस पॉइंट आपको क्या मिलती है संस्कृत में, कि संस्कृत में क्या होता है, एक तो पहल बात, पहली बात संस्कृत हिंदी अंग्रेजी सेम सब्जेक्ट होती है, लेकिन संस्कृत में प्लस ये रहता है कि जो क्वेश्चंस आपके दिए होंगे उसी में से आपको ऊपर से आपको छांटने होते हैं, वो उसी में से आंसर आपको छांटने होते हैं। इंग्लिश हिंदी में ऐसा नहीं होता है, इंग्लिश हिंदी में कुछ अलग ही होता है, कुछ ना कुछ चेंज वगैरह किया होता है, ठीक है। लेकिन संस्कृत में थोड़ा सा आपका क्वेश्चन का वर्ड, क्वेश्चन का आपको कोई भी सब शब्द उठाओ, यहाँ रखो, देखो, ढूंढो, कहीं मिल गया, बस उठा के आंसर रख दिया। ये आपको बहुत ही बढ़िया प्लस पॉइंट मिलता है। तो चार नंबर आपको ऐसे ही खिंच जाने अगर आपने अच्छे तरीके से इसको सॉल्व करना जान लिया। मैं आपके इसका भी वीडियो प्रोवाइड करूंगा, इसकी भी क्लास लूंगा, तो आप टेंशन नहीं लेना, आपके एग्जाम की तैयारी जरूर करवाऊंगा। पत्र लेखन, चार अंक का आपका पत्र लेखन होगा। वो राइटिंग सेक्शन में आपके लेटर्स पूछेगा ना, तो लेटर्स वगैरह भी आपको क्लियर रखने हैं। पिछले साल के देख लेना कि कैसे लेटर्स ज़्यादातर आते हैं, या फिर मैं आपके लिए लेटर वगैरह भी प्रोवाइड कर दूंगा कि कौन-कौन से लेटर्स और किस तरीके से आप बोर्ड एग्जाम की कॉपी में लिखोगे, तो ये सब सारी चीज़ें मैं आपके लिए प्रोवाइड कर दूंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा ताकि आपके फ्यूचर में बहुत काम आने वाला है। क्लियर हो रहा है? अब चार नंबर का पत्र लेखन, तो पत्र लेखन भी आपको पढ़ लेना है। इसके बाद निबंध लेखन, चार नंबर का ही निबंध लेखन आएगा, हिंदी इंग्लिश में मैंने बता दिया है, ठीक है। और कोरोनावायरस पर निबंध हिंदी इंग्लिश पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, आर्टिकल का लिंक मिल जाएगा, वीडियो का लिंक मिल जाएगा, जिसमें आपको पूरा एक्सप्लेनेशन के साथ आपको बताया हुआ, तो वो आपके एग्जाम में बहुत हेल्प करेगा, ठीक है। तो आपको निबंध लेखन के चार अंक आपके पक्के हो जाने अगर आप निबंध लेखन पढ़ लेते हो। अब उसमें कौन-कौन से निबंध लेखन है वो अपन अगली वीडियो में बात करेंगे। आप कमेंट करें इस पर, अगर संस्कृत पर और वीडियो चाहिए तो कमेंट जरूर कर देना। इसके बाद अब वाच्य परिवर्तन, जिसे कि वाक्य परिवर्तन बोलते हैं, ठीक है। तो दो नंबर के आपके वाक्य परिवर्तन वाले क्वेश्चन आएंगे, तो इसको भी आपको अच्छे तरीके से तैयार कर लेना। मेरे कहने का मतलब अगर आप सेक्शन वाइज तैयार करते हैं, सेक्शन वाइज अगर आप तैयार करते हैं तो बहुत ज़्यादा आपको हेल्प मिलने वाली है, ठीक है। तो आपको वाक्य परिवर्तन में भी आपको जो, ध्यान देना है। प्रश्न निर्माणम, प्रश्न निर्माण, प्रश्न निर्माण वाले क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। आपको मतलब, अ, ऐसा, अ, अपठित टाइप का क्वेश्चन, अ, पैराग्राफ दिया होगा, अब आपको प्रश्न निर्माण करना होगा, तो दो नंबर के आपके क्वेश्चंस आपके यहाँ से पूछेगा। इसके बाद अशुद्ध कारक संशोधनम, ठीक है, अशुद्ध कारक संशोधन, अशुद्ध कारक को संस-, मतलब शुद्ध करना होता है, तो दो नंबर के क्वेश्चन यहाँ से भी पूछ लेगा। तो इस टाइप के क्वेश्चंस आपको तैयार रखने हैं। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको प्रोवाइड करूंगा, और साथ ही साथ बहुत ही अच्छी तरीके से आपको इन चीज़ों को पढ़ लेना क्योंकि आपके बोर्ड एग्जाम में बहुत मदद करेंगे। गद्यांश अधिकृत्य अवबोधनम प्रश्नानि, अब जो कि चैप्टर के, जैसे आप चैप्टर पढ़ोगे, चैप्टर पढ़ने के बाद आपको, अ, अब अवबोधन के प्रश्न आते हैं, ठीक है। वो क्वेश्चन आपके तीन, एक एक नंबर के क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन पूछेगा, गद्यांश वाले सेक्शन से भी, पद्यांश वाले सेक्शन से भी, और साथ ही साथ नाट्यांश वाले से। जैसे आते हैं ना प्रोज, ड्रामा, पोएट्री, ठीक है, तो ऐसे इंग्लिश में, ऐसे हिंदी में आते हैं, ठीक है।
तो इस तरीके से आपको यहाँ से भी तीन तीन नंबर के नौ नंबर के क्वेश्चन आपके अवबोधन वाले क्वेश्चन से बन जाएंगे। साथ ही साथ पाठ, पाठगत रिक्त स्थान पूर्ति, पाठगत से, पाठ से रिलेटेड, चैप्टर से रिलेटेड, रिलेटेड आपको तीन नंबर के क्वेश्चन पूछेगा, फिल इन द ब्लैंक्स। तो फिल इन द ब्लैंक्स आपको सारे पढ़ लेने हैं, मैं आपको क्वेश्चन प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप टेंशन नहीं लेना, ठीक है। टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा और आई बटन पर भी लिंक मिल जाएगा। सॉरी, आई बटन पर भी टेलीग्राम तो नहीं मिल सकता, मतलब, अ, आई बटन पर भी वीडियोस मिल जाएंगे और इंस्टाग्राम पे आपको ज़रूर ज्वाइन कर लेना है, जो भी क्वेश्चन क्वेरी आप बताते रहेंगे हम। और पाठगत प्रश्नोत्तरी, पाठ से रिलेटेड आपको प्रश्नोत्तरी पढ़ लेना है, जो कि आपके कितने नंबर का आता है, बारह नंबर का। बारह नंबर के क्वेश्चन आपसे पूछता है पाठगत, मतलब पाठ से रिलेटेड, चैप्टर से, जो सोमवंशी बुक है आपकी उसी से आपको क्वेश्चन बनेंगे, तो बारह नंबर के इससे भी क्वेश्चन बनेंगे। तो आप जैसा कि आपने देखा कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन किससे पूछता है आपका, ग्रामर सेक्शन हो गया, राइटिंग सेक्शन हो गया, ठीक है, अपठित गद्यांश हो गया, इन सारी चीज़ों से आपको क्वेश्चन पूछता है। तो आपका जो संस्कृत का पेपर है बहुत ही आसान आता है, बस आपको इसे समझने की और करने की देरी होती है, इसे आप समझते नहीं हैं, इसी की वजह से आपका संस्कृत का पेपर अच्छा नहीं जाता है, ठीक है। तो जैसे आप English, Hindi, science, social science और मैथ्स में टाइम देते हो, उस तरीके से संस्कृत में भी टाइम दो और अच्छे तरीके से आप अच्छा स्कोर कर, कर लाओ, ठीक है। सो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल ही होगी। जो भी क्वेश्चन क्वेरी है और आगे की जो भी जिस टॉपिक पर वीडियो चाहिए कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना, उस पर मैं वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अलविदा, जय हिंद, जय भारत।